चलो then we'll do the BANKNIFTY analysis. तो whatever the plans we had, we'll delete everything. अभी देखा जाए तो जैसे कि बोला आपका यूएस मार्केट की हालत खराब हो चुकी है, ठीक है। तो डेली टाइम फ्रेम पे देख लेते हैं कि भाई साहब 200 हमारा ईएमए है किधर अभी। तो देखा जाए तो 200 ईएमए, 50 ईएमए सब क्रॉस हो चुका है, ठीक है। Right now because of yesterday's move it has crossed everything and the only thing which we have is at 35,000 level, ठीक है। Then okay, now we'll see the another level from where we can expect the market to go, which I can see somewhere around 35,600 will be the level. Basically ये पूरा का पूरा लेवल एक स्ट्रॉन्ग लेवल दिख रहा है, जो मैं वीकली टाइम फ्रेम में एक बार कंफर्म करना चाहूंगा। तो अगर देखा जाए तो हमारा हाँ ये लेवल जो होगा वो अब बचेगा आपका सपोर्ट। तो अगर वन आवर में देखेंगे तो थोड़ा बड़ा नहीं है, हाँ चलो चलेगा। देखो यार मार्केट आपका डिसेंडिंग ट्रायंगल है, ऑब्वियसली बात है, हम लोग यहाँ पे क्या एक्सपेक्ट करेंगे मार्केट की, हमें साइडवेज तो मूव नहीं दे, डाउन ट्रेंड ही मूव दे करके, ठीक है। अप ट्रेंड के चांसेस बार बार ब्रेकआउट से बचता आया, ठीक है। अब जब ये ब्रेकआउट दे नहीं रहा है तो हम लोगों को क्या है, अब जैसा मार्केट मूवमेंट देगा उसके अकॉर्डिंग हमें एक्ट करना है, सिंपल सी बात है। तो अब एक्सपेक्टिंग जैसा एक्सपेक्टेशन है हमारा, ठीक है, तो पहली चीज तो ये हमारा जो भी फॉर्म हो रहा है इसको अब डिलीट कर देते हैं क्योंकि इसकी जरूरत है नहीं। अब इस चीज को एक्सटेंड कर लेंगे और इसे भी एक्सटेंड करिए, प्रॉपरली ड्रॉ किया हुआ है तो इसमें कुछ छेड़खानी नहीं करने की जरूरत नहीं है। अब आ जाते हैं पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पे। पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पे देखें जाए तो अगर आज जो मार्केट का आपका कहाँ से रिवर्स किया, फिफ्टी मिनट, फिफ्टीन मिनट्स का फिफ्टी ये में ब्रेक कर नहीं पाया और एग्जैक्टली उसके ऊपर सपोर्ट था, सेम उसी लेवल से मार्केट ने नीचे आ गया। पहले कहाँ से किया था, टू हंड्रेड ईएमए से, ठीक है। तो देखो trading इजी है, बस इतनी सारी चीजें जो ना एक साथ अज्यूम, एक साथ उसको इकट्ठा करके डालना और उसके अकॉर्डिंग trade लेना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है, तो वो एक्सपीरियंस के साथ हो जाएगा। अब जैसे कि कल एक्सपेक्ट करेंगे हम लोग तीन सौ चार सौ रुपये डाउनफॉल, ठीक है। तो अब मार्केट जिस भी लेवल पे है, ठीक है, ये लेवल ब्रेक होगा तो हमें सेलिंग के लिए जाना है और कल मूवमेंट मिल सकती है, अच्छी खासी मूवमेंट चांसेस होंगे कि मिलेंगे, ठीक है। यहाँ से सेलिंग के लिए इन केस इस पॉइंट ऑफ टाइम से मार्केट रिवर्स करता है तो बाइंग के लिए जाएंगे।
ठीक है। दूसरा जो इम्पॉसिबल हो सकता है कि हम लोगों को यहाँ से वापस से सेलिंग मिलेगा, कल तो शायद ही मिले कि मार्केट अपसाइड मूव दे, बट हमारा तो प्लान हर जगह से होना चाहिए कि मार्केट ने कुछ भी मूव दे दिया तो उसके अकॉर्डिंग हम लोग कर लेंगे। तो यहाँ से अगर सेलिंग मिलता है तो यहाँ से भी सेलिंग के लिए निकलेंगे, ठीक है। या फिर या सेलिंग के लिए जनरली हम, मुझे जहाँ तक लगता है ये लेवल ही बेस्ट रहेगा कि यहाँ से अगर मिलता है। बाइंग का क्या है कि अगर हमारा 35,000 ये जो पर्टिकुलर लेवल है 35,400 इसके ऊपर हमें ब्रेकआउट मिल जाता है तो एक अच्छी बाइंग मिल सकती है हमें, ठीक है। सिंपल सा ही है, ज्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं करना है BANK NIFTY को, ठीक है, क्योंकि ट्रेंडिंग मार्केट है इसलिए। nifty50 देख लेते हैं। nifty 50 का डेली मूविंग एवरेज 200 जो है वो आज टूट गया, तो मतलब मार्केट अब डाउन ट्रेंड में चांसेस हाई हैं कि आएगा। कल ही टूट गया था वैसे, आज भी अगर देखा जाए, अगर आप देखोगे कि ये लेवल जो है सिक्स एट सिक्सटी फोर का और हाई लगाया 80 पॉइंट ऊपर गया, फिर नीचे आ गया, ठीक है। और 15 मिनट में देखोगे तो आप ये इंपॉर्टेंट जो लेवल था यहाँ से देखो क्रॉसओवर हो गया 50 EMA का, गोल्डन 15 EMA और 200 EMA 15 मिनट्स में क्रॉसओवर जो होता है इसको गोल्डन क्रॉसओवर बोलते हैं हम लोग। आज के दिन का नहीं, ये फिफ्थ में है ना, हाँ फोर्थ मई को ये कोशिश किया कि नीचे आ गया फिर से, आज भी ये 50 EMA पे गया, ठीक है, और फिर उसके बाद नीचे की तरफ आ गया। अब हमारा काम क्या बचता है कि भाई अब अगला लेवल ड्रॉ कर लिया जाए, क्योंकि अब गिरेगा आपका मार्केट, ठीक है। और जो भी अब हमारा ये लो बना हुआ है ना, अब हमारा ये लो जो हम इसको ड्रॉ कर लेते जो कल के दिन एक्चुअली जो बना था, अगर देखा जाए, हाँ, तो जो ये लो बना है, अब इस लो को ब्रेकआउट होगा और एक छोटा सा पुल बैक कंफर्मेशन के लिए। देखो मैं अगर trading करना रहेगा ना तो मैं कैसे करता हूँ कि पहला एक कैंडल इंपॉर्टेंट होता है। अगर फर्स्ट कैंडल आपका नीचे की तरफ मूवमेंट दे रहा है, दूसरा कैंडल कोशिश करेगा ऊपर जाके फिर से नीचे आने का, थर्ड कैंडल में एंट्री ले लूँगा मैं, ठीक है। तो वो एक थोड़ा सा रिस्की भी हो सकता है, लेकिन उस टाइम मैं जनरली जाता हूँ तो छोटे क्वांटिटी से जाता हूँ और बड़े पॉइंट्स के लिए जाता हूँ। तो आज भी मैंने मार्केट में वही किया था, मैंने पहला कैंडल देखा कि मार्केट अपसाइड जाके फिर सॉरी डाउन साइड जाके फिर नीचे की तरफ, अगर आप देखोगे BANK NIFTY तो मेरा मूवमेंट वही था। आज मौका में मिला, मैं देखा मार्केट और एंड तक नहीं होल्ड किया। देखो क्या हुआ, मार्केट ने ये ऊपर की तरफ मूवमेंट, सॉरी ये फिफ्थ में ना, फिफ्थ में अगर आप देखो हम्म। तो आप, अगर आप फिफ्थ मे को देखोगे तो क्या सीन हुआ? पहला कैंडल रिजेक्शन दिया तो मैंने यहाँ पे कुछ क्वांटिटी ऐड की। अब इसका लो ब्रेकआउट करेगा तो फिर मार्केट नीचे आना था। अब यहाँ पे क्या हुआ कि मार्केट ने एक और अच्छी मूवमेंट यहाँ तक, यहाँ इससे पहले ही मतलब मैंने जैसे ही देखा कि ये लेवल जो है नीचे की तरफ़ आया, ये रिजेक्शन आया, मैंने एडअप कर लिया था। 500 कुछ क्वांटिटी थी और इसी मूव में ही मुझे ये जो यहाँ तक कैंडल पहुँचा ना, इसी मूव में मुझे कुछ 100 पॉइंट का मूवमेंट या नहीं हाँ 100 से 120 पॉइंट का मूवमेंट मिल भी चुका था। एक्सपायरी था तो ऑब्वियसली बात है फास्ट मूवमेंट मिली। मैंने बुक नहीं किया था क्योंकि वैसा नहीं था कि प्रॉफिट बुकिंग करनी, मैंने छोड़ दी थी। नीचे आया, मैं होल्ड किया क्योंकि उस टाइम एक प्रीमियम स्पाइक की वजह से मूवमेंट अच्छा मिल गया था। नीचे आया, कुछ नहीं किया, छोड़ दिया। जब वापस से मूवमेंट मिली, फिर से मैंने क्वांटिटी ऐड की और ये पॉइंट पे रुक गया। अब इस पॉइंट पे जब रुका मार्केट तो भी मेरा अच्छा खासा प्रॉफिट चल रहा था, ठीक है? क्योंकि मैंने जो बाइक इस पॉइंट ऑफ़ टाइम पे अगर प्राइस देखते हैं, मैं उस टाइम था तो कुछ ऑलमोस्ट अगर प्रीमियम के अकॉर्डिंग मेरा पचास रुपये अप था, ठीक है? तो मैं वेट कर रहा था कि मार्केट मूव दे थोड़ा अपसाइड के लिए तो मैं जाता। जैसे ही अपसाइड मूव आया, मैंने इस पॉइंट ऑफ़ टाइम पे रेंज पे गया, मैंने एग्जिट कर दिया। रिस्क नहीं लेना, एक्सपायरी है, हेज किया हुआ नहीं था पोजीशन, तो मैंने निकल गया क्योंकि और भी बाकी जो काम थे वो निपटाने थे। तो सेम अगर एक कंफर्म मूव, क्योंकि कल जो मार्केट जो था आपका, आज मार्केट जो है सॉरी आज डाउन साइड की तरफ़ क्लोजिंग हुआ है, एक अच्छा खासा आज साढ़े आठ सौ पॉइंट का फॉल दिखाया है ये हाई लगाने के बाद। इसी मार्केट को तो हम लोग ट्रेंडिंग मार्केट बोलते हैं और इसी मार्केट में तो हमें ट्रेडिंग, अब देखो नीचे गया, ऊपर आया, अब ये ब्रेक कर दिया, कंफर्म हो गया कि हाँ भैया थर्टी फाइव सिक्स हंड्रेड से कम से कम देख लो पाँच सौ पॉइंट का, ये धीरे धीरे एक्सपीरियंस, जैसे कि जितना हम लोग कॉन्फिडेंस इक्विटी में, अगर कोई बता दो मेरे को कि ये वाला ट्रेड यहाँ पे आप इक्विटी में लेते कि नहीं, अगर ये इक्विटी में तो आप बेशक यहीं पे ले लेते, क्योंकि ये ट्रेंड लाइन एक फॉर्म हुआ और इसको ब्रेक कर दिया, तो आप बेशक यहीं पे ले लेते, आप यहाँ तक का वेट भी नहीं करते। आप बताओ मेरे को यहाँ पे ट्रेड लेते या नहीं, सेलिंग साइड के लिए आप जाते या नहीं जाते, क्या लगता है? इस पॉइंट ऑफ़ टाइम से जब मार्केट ने रिवर्स कर दिया तो यहाँ पे हम लोग सेलिंग के लिए चले जाते हैं, सिंपल सी बात है, सेम वहीं पे भी हम लोग यहीं पे करने वाले हैं, ठीक है। अब BANK NIFTY ऐसा दिखा दिया, अब nifty50 का अगर देखोगे इंपॉर्टेंट लेवल्स, तो अब ये लेवल जो लो बनाया है कल के परसों का, ठीक है, तो हम लोग इसको ब्रेक करेगा, फिर उसके बाद नीचे सेलिंग के लिए चले जाएँगे, ठीक है। हो सकता है सेकेंड हाफ में मार्केट रिवर्स कर दे, क्योंकि भाई ये BANK NIFTY nifty 50 है, कभी भी रिवर्सल कुछ भी आ सकता है, ठीक है। प्राइस एक्शन फेल हो चुका है, मूवमेंट अप जाके डाउन आ रहा है, कल रेपो रेट आया तो जनरली मार्केट नीचे की तरफ आना चाहिए था, फिर भी मार्केट ऊपर गया आज, फिर एट द एंड नीचे आ गया, ठीक है। तो होने को तो कुछ भी हो सकता है, तो हम लोग अपना हर तरीके का कर लेंगे कि प्लान कि हाँ भैया ये हमारा ये प्लान है, ये मार्केट सिचुएशन के अकॉर्डिंग। तो मार्केट यहाँ से रिवर्स करता है। जनरली एक अच्छी बाइंग आपकी तभी होगी जब ये लेवल 16800 का जो लेवल है ना, अगर छोटा सा चाहिए तो भाई 725 का लेवल ब्रेक होता है तो जा सकते हो, या फिर ये लेवल हो गया तब जा सकते हैं, ठीक है। तो ये प्लान के अकॉर्डिंग अगर हम लोग काम करें तो हमारे लिए बेहतर एक trading मिल सकता है, ठीक है। तो that's all from the BANKNIFTY analysis and Nifty 50।